एक बार एक पत्नी ने अपने पत्ती को एक मैसेज भेजा। मैसेज में उसने लिखा कि ओफिस से वापिस आते समय रास्ते से सब्जिया खरीदना मत भोलना और सविता ने आपको नमस्ते कहा है। पत्ती ने पूछा ये सविता कौन है। पत्नी ने लिखा कोई नहीं मैं तो यह confirm कर रही थी कि आप मेरा message पढ़ रहे हो या नहीं पत्नी लिखता है लेकिन मैं सविता के साथ हूँ तुम किस सविता के बारे में बात कर रही हो पती का मैसिज पढ़कर पतनी को गुसा आया उसने गुसे में पती को फोन मिलाया और पूछा पति बोलता है तो पतनी ने बोला पतनी सब्जी बजार के पास पहुंचती है और वहां देखती है कि उसका पती तो वहां नहीं है तो फिर वे उसे फोन मिलाती है और पूछती है चालाग पती बोलता है मैं तो ओफिस में हूँ अब जो भी सब्जेतों में चाहिए वो ले लो